नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो अश्टेडी 24 जिसका इंतजार था, वो घड़ी आ चुकी है जिहां रेलवे की ओर से जो है नोटिफिकेशन, ओफिसल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, असिस्टेंट लोको पाइलेट की सिलेवस के साथ साथ जो है कौन से जोन में कितनी स सब कुछ जारी कर दिया गया है, तो हम लोग इस वीडियो में पूरी डीटेल देखने वाले हैं, तो भने रहिए का हमारे साथ अंत तक, सबसे पहले में आपको सीटों की संख्या ही दिखाना चाहूँगा, क्योंकि बाकी डीटेल तो आप लोगों ने देखी लिया होगा, तो सबसे पहले में आपको सीटों की संख्या ही दिखा रहा हूँ, देखें, सबसे पहले बात करें 450, तो हमधावाद जून में ऐप देखेंगे, तो टोटल 238 सीटे दी गई है, अजमेर में 287 है, बेंगलॉर में आप देखेंगे, तो 473 है, और भॉपाल में देखेंगे, जो कि WCR और WR के अंतर गताता है 219 और 65 सीटे यहाँ पर दी गई है भौफाल में भौवनेश्वर की बात करें तो यहाँ पर देखे 280 सीटे दी गई है बिलासपूर की बात करें तो CR जोन में और SCR जोन में आप देखेंगे तो 124 सीटे है और 1192 सीटे है 1192 यानि कि सबसे ज़्यादा सीटे जो है वो बिलासपूर जोन में दी गई है और वहीं चंडीगर में आप देखेंगे तो यहाँ पर 66 सीटे दी गई है कोलकाता की बात करें तो ER में देखेंगे और SCR में तो ER में 254 है SCR में 91 है ठीक है फिर मालदार में देखेंगे तो ER में आप देखेंगे 161 सीटे है और SCR में आप देखेंगे SCR में देखेंगे तो 56 सीटे दी गई है Mumbai Board की बात करें SCR में देखेंगे तो 26 सीटे है और WR और CR में देखेंगे तो यहाँ पे 110 और 411 सीटे दी गई है इसके अलावा अगर आप देखें Next में तो मुझफर पूर की बात करें तो ECR में देखेंगे तो 38 सीटे हैं, वही पटना जोन की बात करें, पटना बोड की बात करें, आरर भी पटना की, तो ये 38 सीटे हैं, परियाग राज में देखेंगे, और यहां पर परियाग राज का मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूं, देख पार हैंगे, NCR में देखें तो यहां एक सो तिरपन है और E-C-O-R East Coast railway में आप देखेंगे सिकंद्राबाद में तो आप यहां पे 179 सीटे हैं और SCR में देखेंगे तो यहां पे South Central railway में आप देखेंगे तो 569 सीटे हैं और वहां ही सिली गुडी में देखेंगे तो NFR में 67 सीटे हैं और तिरवनतपुर में आप देखेंगे तो 70 सीटे है यानि टोटल जो है 5696 पोस्ट पे किलियर वैकेंसी निकाल दी गई है नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है अब बात करते हैं कि कब से कब तक ऑनलाइन कर सकते हैं और डेट बगेरा क्या है पूरी जानकारी आप यहां पे देख पा रहे हो है 2021-2024 से सुरू होगी और 19 फरवरी तक आप आविदन कर पाएंगे अगर आपके फोर्म में कुछ गलती हो जाती है तो आप अपने फोर्म में मोडिफिकेशन यानि की करेक्शन जो है 20 फरवरी 2024 से लेकर 29 फरवरी 2024 तक कर सकते हैं सेलरी बवेरा तो आपको कल ही पता चल च ही गई है सीटो की संख्या बता ही दिया गया है अब चलिए इसमें जो इंपोर्टेंट है वो मैं आपको दिखाता हूँ आपके मन में सवाल ये भी उठ रहा होगा कि online link बगएरा कहां से भी लेगा तो online link देख पा रहे होंगे आपको रोजगारब्यार.com पर उपलब्द करवा दी जाएगी यहां पर आप देख पा रहे होंगे पूरी डीटेल भी दे दी गई है ठीक है और इसके साथ application फिस बगएरा की जानकारी दे दी गई है category wise करके तो यहां पर भी चेक कर सकते है एज कितनी होनी चाहिए category wise वह भी बता दिया गया है सीटों की संख्या बता दिया गया है qualification बता दिया गया है पूरी डीटेल के साथ requirement process क्या होगा यारी कैसे chain किया जाएगा chain पर प्रिया यहां पर बता दी गई है इसके अलावा CBT बता दी गई है यारी जो आपका examination syllabus है और exam pattern है वो सब सारा कुछ बता दिया गया है qualifying marks मता दिया गया है कि कितने marks आपको परिच्छा में लानी है वो भी आपर बता दिया गया है negative marking भी बता दिया गया देख सकते है या 3 का negative marking लिया जाएगा 40 मार्ग जो है आपका one 3 होगा cvt 1 और cvt 2 दोंहों में और आपका परिच्छा जो है देख सकते है cvt 1 में क्या पुछ पुछा जाएगा देख सकते हैं 75 question है duration 60 minute का मिलेगा mathematics है general intelligence and reasoning है कौन को सब्जेक्ट से कितने question है यहाँ पे कौन को से chapter से questions पुछे जाएगे वो सारा कुछ यहाँ पे बता दिया गया है आकर आप check कर सकते हैं ठीक है second stage में आपका 100 question होगा आप देख पा रहे होगे 90 minute का time मिलेगा जिसमें आपको क्या-क्या पुछा जाएगा यह भी बताएगा है part B में आपका 75 question जो trade का होगा उसमें क्या-क्या पुछा जाएगा qualify mask कितना है 35% है तो यह सब सारी जनकारी आपको रोजिदरभ्यार.com पे दे द दी गई है आपका third stage जो CBT होगा psycho test यादि aptitude test उसके बारे में भी जानकरी दे दी गई है qualify marks भी बता दिया गया है और link भी आपको 20 तारिक से यहाँ पर activate हो जाएगा तो यहाँ से check कर पाएगे और short notification भी यहाँ पर देख पाएगे और official notification भी डाल दिया जाएगा तो यहाँ चेक कर पाएगे देखे requirement process में यहाँ पर आपको notification में भी बताया गया है first stage में आपका CBT1 होगा CBT2 होगा second stage में CBT2 लिया जाएगा फिर third में जो है आपका computer based test जो aptitude test जो psycho test होगा वो जो कि रोजगारभ्यार.com पर भी बता दी गई है और चौत्य में आपका document verification है और पांच में आपका medical examination लिया जाएगा तो यह सब सारा कुछ बता देगा क्या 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 पूछा जाएगा यह भी यहाँ पर बता दिया गया ठीक है तो आकर check कर सकते हैं पूरा detail आपको रोजगारभ्यार.com पर भी उपलब देखिए वही सब चीज है यहाँ पर भी आपको notification में भी कुछ है नहीं जो भी detail था वो मैंने आपको लगबग चीजे जो है बिलकुल सब कुछ बता ही दिया है अगर आपको इसको download करके देखना है तो मैं link दे दूँगा वीडियो के description में आपको telegram का link दे दूँगा वहाँ से आपी से आसानी से download कर पाएंगे ठीक है telegram join कर लीज सा तब तक के लिवाए जेहन